जानते हैं तेज वारिश के कारण हर जगा किसी ना किसी को कोई ना क이면 कोई प्रॉब्लम है जैसे कहीं पर नालीं की ब्लोकेज है और कहीं पर रास्ते ही बहए गये है तो मैं बताना चाहूंगी हमारी वारड नमबर 5 के बारत्नकर एरिया के लोगों ने चलने के लिए पत्रों के साथ temporary रास्ता बनाया हुआ था तो मैं बताना चाहूंगी वो रास्ता जो है तेज वारिश के गारण बहच चुका है तो इसलिए मैंने जो है irrigation and flood control department को एप्रोच किया वहांके AWE ने जैने बड़ी अच्छे से कोपरेट किया और उने बड़ी अच्छे से इनकी दिक्कतों को समझा और आज फिर से हम लोग जो है यह flood control department की और से यहां पे इनके लिए फिर से temporary रास्ता बना रहे हैं तो मैं यही कहूंगी आज इनके लिए यह पूरा जो यह थीजनन नाला है इसको क्लियर करवा के फिर से वैसे ही temporary रास्ता बनाया जाएगा लेकिन मैं इसके साथ यह भी बता दूंगी कि साथ ही में हमने जो है इसके लिए एक permanent कलवट बना दिया उसके लिए पैसे सेंक्शन करवा रिया है और जल्द ही वो भी बना दिया जाएगा